दस दिन में 700 करोड़ ये बिजनेस किया है उस बंदे की फिल्म ने जिसके नाम के आगे सुपरस्टार लिखने से काफी लोग गुस्सा हो गए थे। लेकिन मेरी मानो तो माफी मांग लो गुरु, क्योंकि ये तो बस शुरुआत है। अगले तीन सालों में 600 नहीं 6000 करोड़ का धमाका करेगा ये इंसान। The superstar Ranbir Kapoor की बात हो रही है जो animal बन के वापस आए और सो कॉल्ड सुपरस्टार्स के सारे रिकॉर्ड्स खा गए। लेकिन काफी लोगों के मन में अब ये सवाल घूम रहा है, नेक्स्ट क्या, animal के बाद क्या होगा? रणबीर फिर से गायब हो जाएंगे या फिर लौट के वापस आएंगे खुद को बॉलीवुड का सबसे बड़ा स्टार साबित करने के लिए? गुड न्यूज ये है बॉस कि एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, पूरी छह फिल्में हैं the superstar Ranbir Kapoor की जो बॉक्स ऑफिस का नक्शा बदल के रख सकती हैं। सबसे पहले मुलाकात होगी आपकी रामायण से, जो शायद रणबीर के करियर का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट होने वाली है। इस बार बात सिर्फ फिल्म की नहीं, रिलीजन की होगी। पैसा पानी की तरह बहेगा इस फिल्म के अंदर, जिस बात का अंदाजा सिर्फ कास्टिंग से लगा लो, रणबीर श्री राम है तो केजीएफ के रॉकी भाई रॉकिंग स्टार यश इस फिल्म में रावण का कैरेक्टर प्ले करेंगे। और पब्लिक की सुपर डुपर डिमांड पे द टैलेंटेड साई पल्लवी को माता सीता के लिए फाइनल किया गया है। आदि पुरुष की गलतियों से सीखने के बाद डायरेक्टर नितेश तिवारी पूरी कोशिश करेंगे खुद अपनी फिल्म दंगल का रिकॉर्ड तोड़ने की। इसके बाद भैया रणबीर फिर से वापस री एंट्री मारेंगे अपनी super hero film Brahmastra part two के साथ। ब्रह्मास्त्र पर्सनली मेरे हिसाब से वो फिल्म है जिसको उतना क्रेडिट मिला नहीं जितनी इज्जत इसको मिलनी चाहिए थी, लेकिन पार्ट टू पूरा गेम बदल सकती है। अभी रिसेंटली ये पता चला है कि इस बार फिल्म में रणवीर सिंह देव का कैरेक्टर प्ले करेंगे, जिसकी छोटी सी झलक पार्ट वन में दिखी थी। तो फाइनली रणबीर वर्सेस रणवीर एक ही फिल्म के अंदर, वो भी टॉप लेवल वीएफएक्स प्लस भगवान शिव की कहानी के साथ। हजार करोड़ तो बच्चों का खेल होगा इस फिल्म के सामने। फिल्म नंबर तीन वो है जिसका अनाउंसमेंट आज से ऑलमोस्ट दस साल पहले हो गया था, लेकिन आज तक वो रिलीज नहीं हो पाई। राजकुमार हिरानी इकलौते ऐसे डायरेक्टर हैं जिनका हंड्रेड परसेंट सक्सेस रेट है बॉलीवुड के अंदर। वो रणबीर के साथ एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म बनाएंगे बहुत जल्दी। आमिर खान की फिल्म पीके के एंड सीन में अगर आपको याद है तो रणबीर को इंट्रोड्यूस किया था राजू हिरानी ने, और बाद में दोनों ने साथ मिलकर संजू क्रिएट करके रिकॉर्ड्स बनाए थे बॉक्स ऑफिस पे। लेकिन ये नई वाली फिल्म उससे एकदम अलग टोटल कॉमेडी ड्रामा होगी जो किसी सोशल मैसेज को उठाएगी हम लोगों के बीच से। थ्री इडियट्स बेस्ट एग्जाम्पल है। फिल्म नंबर चार वो है जो अभी से बता देती हूँ मैं, शायद इंडियन सिनेमा के इतिहास की सबसे ज्यादा कॉन्ट्रोवर्शियल फिल्म बनने वाली है। Animal पार्ट टू उर्फ animal park, जिसका ऑफिशियल कंफर्मेशन खुद sandeep vanga की तरफ से मिल चुका है और फिल्म 2025 में रिलीज भी हो सकती है। animal के पोस्ट क्रेडिट ने पूरा गेम बदल के रख दिया। ranbir kapoor वर्सेस ranbir kapoor, इस वर्ल्ड वॉर के लिए हम बिल्कुल तैयार नहीं है। sandeep vanga ने साफ बोला है animal 2 बहुत ज्यादा डार्क होगी। रणविजय वर्सेस अजीज दोनों के कैरेक्टर को डिटेल में दिखाया जाएगा, टोटल पागलपंती। फिल्म नंबर पांच हर उस इंसान के लिए गुड न्यूज बन के आएगी जिसको बर्फी के अंदर ranbir kapoor की एक्टिंग देखकर मजा आ गया था। नहीं, बर्फी पार्ट टू नहीं बनने वाला है, लेकिन सेम डायरेक्टर अनुराग बासु के साथ मिलकर रणबीर कुछ वैसा ही क्लासिक सिनेमा रिपीट करने वाले हैं। इंडियन सिनेमा के one of the legendary artist Kishore Kumar sir की लाइफ पे बायोपिक बनने वाली है, जिसमें कॉमेडी, ड्रामा, सस्पेंस, मिस्ट्री सब कुछ होगा।
बाकी फिल्में बॉक्स ऑफिस पे पैसा खूब कमा सकती हैं, लेकिन ये वाली फिल्म रणबीर को इंडियन सिनेमा के सबसे बेस्ट एक्टर की कुर्सी पर बिठाने का काम करेगी। अब बारी है आखिरी फिल्म नंबर छह की, जिसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट आना बाकी है, लेकिन अगर ये फिल्म बन गई तो रिकॉर्ड्स की बारिश होगी सर। अंदाज अपना अपना टू, वही सलमान खान और आमिर खान वाली क्लासिक कॉमेडी फिल्म का नए जमाने वाला अडप्टेशन फिर से दूसरा जन्म लेने वाला है। कास्टिंग में फिलहाल ranbir kapoor और रणवीर सिंह इन दोनों का नाम सबसे ऊपर चल रहा है, लेकिन कौन सा एक्टर कौन सा रोल करेगा ये कंफर्म नहीं है। फीमेल लीड में भी आलिया भट्ट और दीपिका पादुकोण का नाम सजेस्ट किया जा रहा है, जिस वजह से ये सिनेमा कम और रियल लाइफ एडवेंचर ज्यादा हो जाएगी। सुन लिया सब कुछ, अब ईमानदारी से बताओ ranbir kapoor के नाम के आगे सुपरस्टार लगाना चाहिए कि नहीं? छह फिल्में 6000 करोड़ पॉसिबल, यस और नो? और हाँ, कौन सी है वो फिल्म जिसके लिए आप सबसे ज्यादा एक्साइटेड हो? बोलो बोलो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.